हेलो मेरे दोस्तों, अब रिसेंटली जब मैं मेरे एक फ्रेंड गौरव से मिला तो वो अपने फाइनेंसेस को लेकर थोड़ा स्ट्रेस्ड आउट था एंड फ्रैंकली उसकी लाइफस्टाइल को देखकर मैं तो क्या कोई भी ये नहीं कह सकता कि वो फाइनेंशियली स्ट्रेस्ड है। और मुझे भी तब ही पता चला जब उसने मुझे ये बताया। तब मैंने सोचा कि क्यों ना हम एक चेक लिस्ट बना दे जिससे कि हम एटलीस्ट एक अंदाजा लगा सके कि हमारी फाइनेंशियल लाइफ ट्रैक पर है भी या नहीं, या फिर हम ये कब कह सकते हैं कि हमारी फाइनेंशियल लाइफ एक आइडियल फाइनेंशियल लाइफ है, क्या पैरामीटर्स होने चाहिए एक अच्छी फाइनेंशियल लाइफ के। एक सच बात बताऊं तो कई सारे लोगों को ये तक पता नहीं होता कि वो अपनी फाइनेंशियल लाइफ में अच्छा कर भी रहे हैं या नहीं। अब मैं ये मानता हूं कि कोई अपनी फाइनेंशियल लाइफ में अच्छा कर रहा है या नहीं, ये एक बहुत ही सब्जेक्टिव मैटर है, लेकिन फिर भी आज हम डिस्कस करेंगे कुछ हाई लेवल पॉइंट्स जिनका होना एक अच्छी फाइनेंशियल लाइफ में जरूरी है। सो लेट्स बिगिन। और इस वीडियो से कुछ सीखे उससे पहले मैं हूं Bhaven, सर्टिफाइड फाइनेंशियल प्लानर, और आप देख रहे हैं YouTube channel the art of wealth building, आपका one point destination to seek an unbiased consultation on personal finance. Number one, क्या आपके नेटवर्थ की वैल्यू पिछले कुछ सालों के कंपैरिजन में आज ज्यादा है? नेटवर्थ इस सब्जेक्ट को लेकर मैंने पहले डिटेल में एक वीडियो बनाया है जिसे आप ऊपर आए इस आई बटन के लिंक पर क्लिक करके देख सकते हैं। Is your net worth better than what it was three years और फाइव इयर्स बैक? अब मैं ये नहीं कह रहा कि हर बरस आपका नेटवर्थ बढ़ना ही चाहिए, लेकिन अगर आप यंग हैं और अपनी रिटायरमेंट एज की तरफ बढ़ रहे हैं तो यूजुअली आपका नेटवर्थ बढ़ते रहना चाहिए। और यूजुअली आपका नेटवर्थ दो सिचुएशंस में बढ़ना चाहिए। नंबर वन, जब आपके इन्वेस्टमेंट्स अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं और अमाउंट बढ़ रही है इन्वेस्टमेंट्स के परफॉर्मेंस के कारण, और ऐसा तब ही होता है जब आपने एक अच्छा खासा कॉर्पस अक्यूमुलेट कर लिया है और अब कंपाउंडिंग के कारण आपकी इन्वेस्टमेंट अमाउंट बढ़ती ही जा रही है। जैसे फॉर एग्जांपल, अगर किसी का तीन करोड़ इन्वेस्टेड है तो ten percentage of three crore is thirty lakhs, यानी हर बरस टेन परसेंट रिटर्न पर भी पोर्टफोलियो में थर्टी लाख रुपीज ऐड हो रहे हैं। एंड नंबर टू, जब आपकी इनकम काफी अच्छी है और आपने अपने एक्सपेंसेस को कंट्रोल में रखा है और आप हर महीने अच्छा खासा सरप्लस इन्वेस्ट करते हैं अपनी इनकम में से, तो क्या आपका नेटवर्थ पिछले कुछ सालों के कंपैरिजन में आज ज्यादा है? अब I am sure कि आप भी ये समझना चाहते हैं कि अपनी इनकम में से वेल्थ क्रिएशन करके अर्ली रिटायरमेंट या पैसिव इनकम जनरेट करने के लिए आपको कैसे शुरुआत करनी चाहिए, या फिर आपके पर्सनल financial goals जैसे घर खरीदना, रिटायरमेंट, कार खरीदना, वेकेशंस, इन्हें अचीव करने के लिए आपको क्या करना होगा। सो, अगर आप भी अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान कर ये समझना चाहते हैं तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। So now let's understand the second point of the checklist. क्या आपके पास हर महीने आपकी इनकम में से कुछ एक्स्ट्रा अमाउंट सेव होती है? अब देखा जाए तो ये एक बहुत ही सिंपल पॉइंट है, लेकिन ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट भी है। Are you left with a positive surplus at the end of the month? अब मैं यहाँ कोई दो या पांच हजार की बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं आपके इनकम के एटलीस्ट 25 टू 30% की। अगर कोई by the end of the month अपनी इनकम का 25 टू 30% पॉजिटिव सरप्लस सेव नहीं कर पा रहा है तो उसकी इनकम कितनी भी हो उस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर किसी की इनकम वन लाख रुपीज है पर मंथ और अगर उसके पास सिर्फ पांच हजार रुपए बचते हैं हर महीने, तब इसका कोई मतलब ही नहीं बनता। ऐसे में मिनिमम 25 टू 30,000 रुपीज के सरप्लस का होना जरूरी है और तब जाकर इस अमाउंट में से इमरजेंसी फंड्स क्रिएट किए जा सकते हैं और इन पैसों को फिर इन्वेस्ट करके वेल्थ क्रिएट की जा सकती है और अपने फ्यूचर financial goals को अचीव करने की प्लानिंग भी की जा सकती है। सो, अगर आप उन लोगों में से हैं जो बहुत अच्छा कमाते हैं और बहुत अच्छी लाइफस्टाइल है आपकी, तो ये अच्छी बात है, लेकिन अगर मंथ के एंड में आपके पास कोई भी अमाउंट सेव नहीं होता तो it is a very big negative point. तो क्या आपके पास मंथ एंड में सरप्लस अमाउंट सेव होता है? पॉइंट नंबर थ्री, क्या आप बिल्स पे करने के लिए क्रेडिट कार्ड पर डिपेंड करते हैं? अब कुछ दिनों पहले मैंने हमारी एक क्लाइंट जो अपने थर्टीज में है और उनकी इनकम भी अच्छी है, उनसे कहा कि you must avoid using a credit card, क्योंकि उनके क्रेडिट कार्ड का बिल हर महीने उनकी सैलरी का थर्टी टू फोर्टी परसेंट होता है और मोस्टली उनका क्रेडिट कार्ड के स्पेंडिंग पर कंट्रोल नहीं रहता। और ये सुनते ही कि उन्हें क्रेडिट कार्ड यूज नहीं करना है, वो थोड़ी एंशियस हो गई, क्योंकि वो अपने क्रेडिट कार्ड पर बहुत ज्यादा डिपेंड करती है और वो एडवांस में ही अपनी सैलरी से खर्चा करके अगले महीने की सैलरी से पेमेंट करती है और अच्छी इनकम होने के बावजूद उनके अकाउंट में एंड ऑफ द मंथ कुछ भी सेविंग्स नहीं होती। पर्सनली अगर मैं मेरी बात करूं तो मैं भी क्रेडिट कार्ड यूज करता हूं, लेकिन जरूरत की चीजें खरीदने के लिए, जैसे इलेक्ट्रिसिटी बिल पे करने पर मुझे फाइव परसेंटेज का कैश बैक मिलता है और अगर किसी महीने मुझे क्रेडिट कार्ड यूज ना भी करना पड़े तो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता। लेकिन मैंने पर्सनली कई सारे लोगों को देखा है क्रेडिट कार्ड उनके लिए ऑक्सीजन के बराबर होता है और कुछ लोगों की तो लाइफ ही लोन्स पर डिपेंड करती है। कभी भी पैसों की जरूरत पड़ती है तो पर्सनल लोन ले लो, फिर लोन पे ऑफ करने तक ईएमआई पे करो और दूसरा लोन लेने की तैयारी करो। और अगर ऐसा है तो ये एक बहुत ही अनहेल्दी साइन है फाइनेंशियल लाइफ की, बिकॉज बहुत ज्यादा का लोन लेने पर क्रेडिट रिपोर्ट पर भी इंपैक्ट पड़ता है। तो क्या आप भी बहुत ज्यादा डिपेंड करते हैं लोन्स पर? पॉइंट नंबर फोर, क्या आपने अपनी वेल्थ को सही से प्रोटेक्ट किया है? इससे मेरा मतलब है कि क्या आपके पास आपका हेल्थ इंश्योरेंस और लाइफ इंश्योरेंस है? इमेजिन कीजिए किसी पर होम लोन है, कार लोन है, बच्चों की और ओल्ड पेरेंट्स की रिस्पॉन्सिबिलिटी है और ऐसे में उस इंसान की डेथ हो जाती है। अब आप ही सोचिए कि उसके डिपेंडेंट्स का क्या होगा, होम लोन की ईएमआई कौन पे करेगा? जितनी भी मेहनत आपने की थी उस घर को बनाने में, और जो पैसे आपने इन्वेस्ट किए थे वो सारे पैसे चले जाएंगे कुछ ही महीनों में या सालों में। और अगर पैसे कम पड़ गए तो फैमिली वालों को घर का हैंड ओवर बैंक को देना होगा। या फिर इमेजिन कीजिए कि किसी इंसान का जॉब नहीं है और ऐसी सिचुएशन में उसे या उसके फैमिली मेंबर्स को किसी कारण से हॉस्पिटलाइज होना पड़ा। अब ऐसे में हेल्थ इंश्योरेंस ना होने पर उसकी काफी सारी वेल्थ उसे डॉक्टर्स को देनी होगी। तो क्या आपने अपनी वेल्थ का प्रोटेक्शन किया है सही लाइफ इंश्योरेंस और हेल्थ इंश्योरेंस खरीद कर? पॉइंट नंबर फाइव, क्या आप बिना किसी की मदद लिए फाइनेंशियल इमरजेंसीज का सामना कर पाएंगे? अगर आपके पेरेंट्स को सडनली पैसों की जरूरत पड़ गई, जैसे वन या टू लाख रुपीस, या आपका कोई अनएक्सपेक्टेड एक्सपेंसेस आ गया, तो क्या आप बिना किसी से पैसा मांगे उस एक्सपेंसेस को फुलफिल कर पाएंगे? क्या आपके पास मिनिमम आपके सिक्स मंथ्स की इनकम जितनी सेविंग्स है? ज्यादातर लोग जिन्हें मैं जानता हूं उनका आंसर नो में ही होगा, क्योंकि ज्यादातर लोगों के पैसे किसी लॉक्ड पॉलिसी में होते हैं जो उन्होंने टैक्स सेविंग के नाम पर खरीदी है, और कई सारे लोगों के पास तो पैसे होते ही नहीं। तो क्या आप ऐसे इमरजेंसी के समय पर पैसे अरेंज कर पाएंगे? पॉइंट नंबर सिक्स, क्या आप अपनी इनकम का मिनिमम टेन परसेंट रेगुलरली इन्वेस्ट करते हैं? अब सेकेंड पॉइंट में हमने सेविंग्स की बात की थी, लेकिन यहाँ हम रेगुलर इन्वेस्टमेंट्स की बात कर रहे हैं। सो फॉर एग्जाम्पल, अगर आप एटी थाउजेंड रुपीज अर्न करते हैं तो क्या आप उसमें से एटलीस्ट एट थाउजेंड रुपीज इन्वेस्ट करते हैं? कई सारे लोग इन्वेस्ट करना शुरू तो करते हैं, लेकिन कुछ महीनों बाद उन इन्वेस्ट किए हुए पैसों को किसी कारण से निकाल भी देते हैं, जैसे बच्चों की स्कूल की फी पे करने के लिए। तो यहाँ मैं ऐसे इन्वेस्टमेंट की बात नहीं कर रहा। मेरे हिसाब से हर इन्वेस्टर को पहले तो ये समझना चाहिए कि रेगुलरली पैसे इन्वेस्ट करके एक अमाउंट अक्यूमुलेट करने की फीलिंग क्या होती है, और फिर बात करनी चाहिए वेल्थ क्रिएशन की mutual funds और स्टॉक्स में इन्वेस्ट करके। अब सेवेंथ पॉइंट को समझे उससे पहले अगर आप भी अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवा कर ये समझना चाहते हैं कि कैसे आप अपनी फाइनेंशियल लाइफ को ट्रैक पर ला सकते हैं, तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। पॉइंट नंबर सेवन, क्या आपने जरूरत से ज्यादा का लोन लिया है? आपकी इनकम का कितना परसेंटेज लोन की ईएमआई में जाता है? इमेजिन कीजिए कि किसी की फैमिली की इनकम वन लाख रुपीस है पर मंथ और उसमें से सेवेंटी सिक्स थाउजेंड रुपीज ईएमआई में जा रही है और बाकी बचे अमाउंट से घर का बाकी खर्चा होता है। कई बार ना कपल ये सोचकर लोन ले लेते हैं कि डबल इनकम होने से ईएमआई मैनेज हो जाएगी, लेकिन फिर कुछ सालों बाद वाइफ को जॉब छोड़ना पड़ता है बच्चा होने के साथ। अब आप ही सोचिए कि क्या हो सकता है ऐसी सिचुएशन में। एज अ रूल ऑफ थंब आपकी इनकम का थर्टी फाइव परसेंट से ऊपर ईएमआई में नहीं जाना चाहिए। तो कितने परसेंट ईएमआई जाती है आपके इनकम की? पॉइंट नंबर एट, क्या आपकी इन्वेस्टमेंट्स पर आप इन्फ्लेशन और टैक्स एडजस्टेड रिटर्न अर्न करते हैं? Let me explain this with one example. Apple fruit की कीमत टेन इयर्स पहले थी वन फिफ्टी रुपीज पर केजी, लेकिन आज सेम एप्पल की कीमत है थ्री हंड्रेड रुपीज पर केजी। अब टेन इयर्स पहले किसी ने अगर वन फिफ्टी रुपीज इन्वेस्ट किया होता सेवन परसेंटेज रिटर्न पर तो आज उन पैसों की कीमत होती थ्री हंड्रेड रुपीज, लेकिन टैक्स पे करने के बाद होती सिर्फ two forty two rupees. Which means कि अगर आपने अपने पैसे एफडी में रखे हैं तो आपके पैसे ग्रो तो हो रहे हैं, लेकिन इन्फ्लेशन और टैक्स पे करने के बाद वो रिटर्न एक्चुअली में नेगेटिव है। यानी हमारे एग्जाम्पल के हिसाब से एक किलो एप्पल जो आप टेन इयर्स पहले परचेस कर पा रहे थे, उन्हें अब परचेस करने के लिए हमारे पास पूरा अमाउंट अवेलेबल नहीं है। तो क्या आपके पैसे सही में ग्रो हो रहे हैं? पॉइंट नंबर नाइन, आपको इस बात की क्लैरिटी है कि आपके financial goals क्या है। क्या आपके पास आपका फाइनेंशियल प्लान है और क्या आपको ये पता है कि आप क्या अचीव करने के लिए इन्वेस्ट कर रहे हैं? जैसे फॉर एग्जाम्पल हमारे बैंगलोर के एक सॉफ्टवेयर इंजीनियर क्लाइंट का सिंपल गोल था कि उन्हें आने वाले पांच सालों में एक करोड़ की वैल्यू का पोर्टफोलियो अचीव करना ही है। अब ये सबसे बेस्ट है क्योंकि वो फिजूल की इंफॉर्मेशन को फिल्टर करके सिर्फ अपने गोल पर फोकस्ड है और एग्रेसिवली अपने प्लान के अनुसार इन्वेस्ट कर रहे हैं। क्या आपको अपने कर्जे क्लियर करने हैं अगले कुछ सालों में? क्या आपको अगले पांच सालों में घर की डाउन पेमेंट देनी है? क्या आपको कुछ सालों बाद अपनी सैलरी का एटलीस्ट 50% रेगुलर इनकम जनरेट करनी है अपने इन्वेस्टमेंट से? क्या आपको अगले कुछ सालों में बिजनेस सेटअप करना है? सो इन शॉर्ट आपका गोल जो कुछ भी है, लेकिन आपको इस बात की क्लैरिटी है कि आपको क्या अचीव करना है। ज्यादातर लोगों को यह पता ही नहीं होता कि उन्हें अचीव क्या करना है और फ्यूचर में उन्हें अपने financial goals को अचीव करने के लिए क्या करना होगा। लेकिन अगर आप ये समझना चाहते हैं तो WhatsApp कीजिए इस नंबर पर अपना पर्सनल फाइनेंशियल प्लान बनवाने के लिए। अब आप मुझे कमेंट करके बताइए कि आपका स्कोर कितना है, क्या आपकी फाइनेंशियल लाइफ ट्रैक पर है? और अगर आप अपना personal finance से रिलेटेड नॉलेज बढ़ाना चाहते हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लीजिए। हम हर संडे और थर्सडे एक वीडियो अपलोड करते हैं। आप हमारी वेबसाइट theartofwealthbuilding.com पर भी विजिट कर सकते हैं और आप हमें Instagram पर भी the art of wealth building search करके फॉलो कर सकते हैं। एंड फाइनली इस वीडियो को एंड तक देखने के लिए और आपका कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। उम्मीद करता हूं कि आपको कुछ सीखने जरूर मिला इस वीडियो से।